Sexual Assault Awareness Prevention Month एक जिया मीन है जिस बारे बहुत काटगाल सुनने नो मिल दी है कम्मुनिटी कहन दिये कि अजय केसिस अन जो सेक्शल असॉल्ट दियान पर कदी बाहर ही नहीं आए कम्मुनिटी दे रिकार्डिंग और दे एवी कहना है कि सरकार वलो इस संबंद भी छोर कदम चक्कंदी लोड़ है आओ कम्मुनिटी दे कुछ लोका नागाल करी अधे इस दिन दी महतबता इस महीने दी महतबता बारे जानिये अगस दोजर बाइवी स्टाट्स कैनेड़ा ने रिपोर्ट दिती कि कैनेड़ा विच जिंसी सोशन एक मातर हिंसा प्राद है जिस विच कमी नहीं आ रही है रिपोर्ट दे अनुसा 2021 वी जिंसी सोशन दी दार 1996 तो बास अबता बात सी कैनेड़ा वी 2021 वी जिंसी सोशन दी 35,000 तो वा रिपोर्टा आई आहान जो की 2020 आलो 18 प्रतिशत वाद है अजय आंकड़ा नू मदे नज़र जिंसी हिंसा रोकता महीना है जिसनू पहला जिंसी हमले वारे जागरुकता रोकता महीना किया जान्दा सी जिंसी हमले दे केंड़ा दे दहा किया तो जिंसी हिंसा प्रतिश जागरुकता लिया उनली समा अते उर्जा वजो इस महीने नू देखे जान्दा है इस महीने नू देख दे हुए ओमी नियूस नल जुड़े कुछ मारा नल गाल किती गई वना मुताबिक जए मेनिया दी लोड है खासकर जदसी दिन प्रतिदिन के सानू देख रहे हैं जो गवर्मेंट निकोशित किया है और कम्यूनिटी और कम्यूनिटी पार्टनर्स के बेच में मनाया जा रहा है और अवेरनेस रिज़ की जारे है एक मौका है इवेरनेस बढ़ाने की राइड की सेक्श्वा असल्ट बाकाद़ हम 2023 में बाकाद़ मेटू मुव्मेंट पिछले दस सालों में मतलब आके हुआ है अभी तक sexual assault और sexual harassment उसके survivors हमारे बीच मुझूद है यह जो मुद्दा है यह मैं खुद के practice as an employment lawyer में बहुत देखती हूँ unfortunately World Health Organization दे अनुसार जिनसी हिंसा कोई वी जिनसी काम जिनसी काम प्रापत करन दी कोशिस जा किसी व्यक्ती दुवारा जबर्दस्ती दी वर्तों कर दे हुए किसे व्यक्ति दी लिंगता दे विरोध निर्देशित किता होया कोई वी काम किसे वी व्यक्ति दोवारा पेड़त ना लोजे संबनदा नो परवा किते बिना दी गाल है जिनसी हिंसा लिंग अदारित हिंसा दा एक रूप है कोई वी जिंसी इन साथे जिंसी हमने दा अनुभव कर सकता है पर औरतां दे लड़कें नो वदेरे जोकम हुंदे हां ए रोमैंटिक रिष्टियां विच परिवारा मिच कामते अदे दोस्तां दे अजनबियां दे विचकार लोका मिचकार हो सकता है ए आम तरते एक दुझे नो जानन वाले लोका मिचकार नीजी थामाते हुंदा है मारा मताबिक कैनेडा सरकार देनुसा सदमे दे बाद पीड़े तजे बयान दे सकते हन जो अदूरे जा असंगन जाब दे हन ओना विवारा नो चुपाउं जा काट करन दी कोशिच भी कर दे देखे गई हान पुपलिक, जो अदिए अनुसाद जिन्सी हिंसाइक वक्रे तार्मिक अदे सभ्याचारिक महौल दी पिछोकर विच भी बिन दखनी जाई पाइचारे विच दरपेश मुदा है जो इस जन तक सिय संगत नु रोकन अदे परबंदन करन दी समर्तनल मेल खांदा है वोना मताबिक परिवारा दी पुरानी सोच जई कटनावन न बहारां तो रोकती है ट्राइल में उनको अपनी कहानी इंकिस तरह से बताया परना पड़ता है और किस तरह से उनको सवाल किये जाते हैं जहां पर उनको सावित करना पड़ता है कि एक तो इतनी बुरी चीज उनके साथ हुई है और उपर से उनको प्रूफ साबित करना पड़ता है कि यह हमारे साथ हुआ है तो किसी भी community I think के लिए यह खुती मुश्किल बात है लेकिन जहां तक हमारी South Asian community की बात चलती है तो I think इज़त का जो concept है हमारी communities में वो अभी तक बरकरार है ओफन किसी जाने माने शख्स के साथ यह हाथ से होते हैं राइ जो survivors होते हैं वो ओफन अभी जानते हैं उनके community का हिस्सा होते हैं उनका बहुत पावर होता है Because we know that women will talk to their neighbours, their friends, their family, they'll speak to their sisters or their sister-in-law, it's very important to know that the people who are being talked to respond with no judgment and reduce stigma Because this is never a woman's fault, if she's sexually assaulted, we have to reduce stigma In order to learn how to do the signal for help, you start with your hand like this in front of you, you fold your thumb over your palm and then you close your fingers And all those, you have to do all three of those things and that's a way of saying to somebody, so hand up, thumb over, fingers down, is a way of saying I need help Please contact me privately, it's also important that it's private and confidential And if you do that, that's a way of somebody telling you, I need help If someone is more sexual assault, they don't come forward to it So I think this is a very work for us, it's a very work for us as a community And this is a moment for us to think about all the conversations and to think about this Tarun Paul Singh, Omni News, Toronto And one day with me on two